NCERT SAR SANGRAH वन लाइनर का जो है आधुनिक भारत के इतिहास का ये चैप्टर है ट्रेड यूनियन, ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल, इससे संबंधित क्वेश्चन है। वर्ष 1890 में गठित भारत का प्रथम मजदूर संगठन बॉम्बे मिल हैंड्स की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? M N Roy, M N Lokhande के द्वारा की गई थी। वर्ष अठारह सौ उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में, वर्ष उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन यानी ए टी एल ए की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? महात्मा गांधी के द्वारा। गांधी जी के, गांधी जी ने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन से ट्रस्टीशिप का सिद्धांत प्रतिपादित किया। इसके अनुसार पूंजीपति मजदूरों के हितों की रक्षा करने वाला ट्रस्टी होता है, न कि मालिक होता है। All India Trade Union Congress की स्थाप यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ष 1920 ईस्वी में बम्बई में हुआ था। All India Trade Union Congress के संस्थापक कौन थे? एम एन जोशी थे। Lala Lajpat Rai All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष थे। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न All India Trade Union Congress की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। मई उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित Indian National Trade Union Congress यानी I N T U C की, की प्रथम अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। रूस में कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में रूस में कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की स्थापना की गई थी। इसके बाद प्रमुख कारखाना अधिनियम है गवर्नर जनरल के समय में, तो कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी लॉर्ड रिपन के समय में था, आया था। कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे में लॉर्ड लैंसडाउन के समय में आया था। कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ ग्यारह ग्यारह लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय में आया था। कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ बाईस लॉर्ड रीडिंग के समय में आया था। कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस लॉर्ड विलिंगटन के समय में और कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ चौवालीस लॉर्ड वेवेल के समय में। सन उन्नीस सौ सत्ताईस में भारत में सर्वप्रथम एक मई को मजदूर दिवस यानी लेबर डे मनाया गया, जो भारत में मजदूरों की बढ़ती हुई राजनीतिक चेतना का सूचक था। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के सदस्य बनने वाले कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? मानवेंद्र नाथ राय, एम एन राय थे। एम एन राय के सहयोग से ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? 17 अक्टूबर 1920 ईस्वी को। पहली साम्यवादी कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ किया गया? कानपुर में 26 दिसंबर 1925 ईस्वी को किया गया था।
कानपुर षड्यंत्र मुकदमा वर्ष 1924 में ब्रिटिश सरकार द्वारा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध चलाया गया था? तो साम्यवादी आंदोलन के नेताओं का पर। वर्ष 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? एम एन राय के द्वारा। क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना वर्ष 1934 में किसके द्वारा की गई? समेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा की गई। इसके बाद है वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में भारतीय बोल्शेविक पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? एन दत्त मजुमदार के द्वारा की गई। फिर ब्रिटिश भारत में गठित महत्वपूर्ण आयोग, आयोग वर्ष गवर्नर जनरल और संबंध किससे संबंधित है? फ्रेजर आयोग उन्नीस सौ दो ईस्वी में गठित किया गया था। यह लॉर्ड कर्जन के समय में यह पुलिस सुधार से संबंधित था। हंटर आयोग उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में गठित किया गया था लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में। पंजाब अशांति के लिए इसको गठित किया गया था। बटलर आयोग उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में लॉर्ड इरविन के समय में गठित किया गया था। इसका संबंध था भारतीय रियासतों के साथ संबंध, भारतीय रियासतों के साथ संबंध था इसका। फिर है लिनलिथगो आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में लॉर्ड इरविन के समय में भूमि सुधार से संबंधित था। मैक्स बेल ब्लूमफील्ड आयोग, मैक्स बेल ब्लूमफील्ड आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में गठित किया गया था। लॉर्ड इरविन के समय में बारदोली में लगान वृद्धि की जांच के लिए किया गया था, इसका संबंध था। फिर व्हिटले आयोग, व्हिटले आयोग उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में गठित किया गया था लॉर्ड इरविन के समय में, यह श्रम से संबंधित था। सप्रू आयोग उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में गठित किया गया था लॉर्ड विलिंगटन के समय में, यह बेरोजगारी से संबंधित था। और क्लाइड आयोग उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में लिनलिथगो के समय में गठित किया गया था, तेभागा आंदोलन से संबंधित था यह। इसके बाद है भारत में औद्योगिक कार्यशालाओं व बगीचों में श्रम की स्थिति में सुधार के लिए व्हिटले आयोग का गठन किया गया था। इसके बाद है महात्मा गांधी उसके और उनके प्रारंभिक आंदोलन, महात्मा गांधी और उनके प्रारंभिक आंदोलन। महात्मा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी एक परिचय, उनके बारे में एक परिचय है। नाम मोहनदास करमचंद गांधी, पिता करमचंद्र गांधी, माता पुतलीबाई। माता पुतलीबाई, जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी, मृत्यु 30 सितंबर 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। जन्म स्थान पोरबंदर गुजरात में। इसके बाद है विवाह, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में उनका विवाह हुआ था।
अठारह सौ तिरासी ईस्वी में कस्तूरबा गांधी से। पुत्र हरिलाल, मणिलाल, देवदास, रामदास, चार पुत्र थे। राजनीतिक गुरु इनका था गोपाल कृष्ण गोखले। प्रमुख शिष्य इनका इंग्लैंड में जन्मी मीराबेन। महात्मा गांधी द्वारा प्रदत्त नाम था और इनका वास्तविक नाम था मैडलिन स्लेड था। कानून की पढ़ाई के लिए इंग्लैंड प्रस्थान किया इन्होंने अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में मुंबई से प्रस्थान किया था। कानून यानी बैरिस्टर की डिग्री प्राप्त किया था अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। फिर अब्दुल्ला के मुकदमे के लिए दक्षिण अफ्रीका गए अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। फिर है दक्षिण अफ्रीका में दक्षिण अफ्रीका में नटाल कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में किया था। दक्षिण अफ्रीका में जूलू और बोर पदक इनको मिला था अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। कैसर हिंद की उपाधि 9 जनवरी 1915 में इनको मिला था। कांग्रेस अधिवेशन में प्रथम बार शामिल हुआ था इन्होंने 1901 ईस्वी की कलकत्ता अधिवेशन में। और डरबन दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स फॉर्म की स्थापना कब किया था? 1904 ईस्वी में। सत्याग्रह का प्रयोग 1906 ईस्वी में किया था। सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग 1906 ईस्वी में दक्षिण दक्षिण अफ्रीका में किया था। जीवन में पहली बार जेल गए का प्रथम जेल अनुभव इनको 1908 ईस्वी में हुआ। टॉल्स्टॉय फर्म की स्थापना 1910 ईस्वी में जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में किया था। महात्मा गांधी की दक्षिण अफ्रीका में सक्रियता 21 वर्ष तक रहा। 21 वर्ष तक दक्षिण अफ्रीका में रहे सक्रिय। महात्मा गांधी का भारत आगमन हुआ 9 जनवरी 1915 ईस्वी को। 9 जनवरी 1915 ईस्वी को भारत आए थे दक्षिण अफ्रीका से। इसके बाद साबरमती आश्रम की स्थापना 1915 ईस्वी में उन्होंने किया। कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता 1924 ईस्वी में बेलगांव, कर्नाटक में किया था। आत्मकथा इनका है सत्य के साथ मेरे प्रयोग 1925 ईस्वी में। इंग्लिश में है the the experiment of my truth है। सिद्धांत है सत्य एवं अहिंसा इनका सिद्धांत था। और अखिल भारतीय खादी बोर्ड की स्थापना उन्होंने 1923 ईस्वी में किया था। इसके बाद है अखिल भारतीय चरखा संघ। अखिल भारतीय चरखा चरखा संघ की स्थापना 23 सितंबर 1925 ईस्वी में उन्होंने किया। पर प्रमुख पुस्तकें इनके द्वारा लिखा हुआ पुस्तक था सत्य के साथ मेरे प्रयोग, जो आत्मकथा है। इंडिया ऑफ my dreams, अनासक्त योग, हिंद स्वराज उन्नीस सौ नौ ईस्वी में, गीता माता, सप्त महाव्रत, गांधी जी का वास्तविक दर्शन व पश्चिमी सभ्यता के विरोध है उसमें। सुनो विद्यार्थियों, ये सब पुस्तकें महात्मा गांधी द्वारा लिखा गया है। इसके बाद प्रमुख समाचार पत्र महात्मा गांधी द्वारा द ग्रीन पैम्पलेट 14 अगस्त अठारह सौ छियानवे ईस्वी के राजकोट से प्रकाशित किया था। इंडियन ओपिनियन 1903 ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका में।
एक बाद यंग इंडिया उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, यंग इंडिया उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, हरिजन उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में। महात्मा गांधी के प्रमुख उपाधि उपाधियाँ, महात्मा गांधी के प्रमुख उपाधियाँ हैं जो इस तरह से हैं। कैसर हिंद, कैसर हिंद की उपाधि प्रथम प्रथम विश्व युद्ध के समय दिया गया था इनको। भर्ती करने वाला सर्जेंट प्रथम विश्व युद्ध के समय इनको यह उपाधि मिला था। भंगी शिरोमणि, दक्षिण अफ्रीका के प्रवास के दौरान इनको कहा गया भंगी शिरोमणि। कुली बैरिस्टर, कुली बैरिस्टर दक्षिण अफ्रीका के अंग्रेज मजिस्ट्रेट ने इनको कहा था कुली बैरिस्टर। कर्मवीर, दक्षिण अफ्रीका के सहयोगी इनको कर्मवीर कहा था। सेवाग्राम का संत, आश्रम के अतिथियों द्वारा इनको सेवाग्राम का संत कहा गया। इसके बाद है आधुनिक युग के अजातशत्रु, आधुनिक युग के अजातशत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा इनको कहा गया। इसके बाद और है मलंग बाबा, कवायलियों के द्वारा इनको मलंग बाबा कहा गया। बापू, सी एफ एंड्रूज एवं जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इनको बापू कहा गया। देशद्रोही फकीर, विंस्टन चर्चिल के द्वारा देशद्रोही फकीर कहा गया। भिखारियों का राजा, पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा इनको भिखारियों का राजा कहा गया। राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस के द्वारा इनको राष्ट्रपिता का उपाधि दिया गया था। इसके बाद अर्धनग्न अर्धनग्न फकीर विंस्टन चर्चिल के द्वारा, अर्धनग्न फकीर विंस्टन चर्चिल के द्वारा इनको उपाधि दिया गया। वन मैन बाउंड्री फोर्स की संज्ञा दिया गया किनके द्वारा? लॉर्ड माउंटबेटन के द्वारा कहा गया वन मैन बाउंड्री फोर्स। इसके महात्मा महात्मा रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा इनको महात्मा की उपाधि दिया गया। फिर है वाइकम सत्याग्रह वर्ष 1924-25 में अस्प्रिय अस्पृश्यता की कुप्रथा के विरुद्ध त्रावणकोर यानी केरल में चलाया गया था। फिर है महात्मा गांधी किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस लौटे थे? तो 1915 ईस्वी में। किसने महात्मा गांधी को सर्वप्रथम महात्मा के तौर पर संबोधित किया था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के घनिष्ठ अंग्रेज मित्र कौन थे? रेवरेंड चार्ली एंड्रूज दीनबंधु जिनको कहा गया है। फिनिक्स फार्म कहाँ स्थित है? डरबन, दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स फार्म स्थित है।
महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे। भारत में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा अहमदाबाद में साबरमती के साबरमती के किनारे यानी साबरमती नदी के किनारे एक आश्रम बनाया गया, जिसे साबरमती आश्रम यानी सत्याग्रह आश्रम के नाम से जाना जाता है। गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा का क्या अर्थ है? गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा का अर्थ है सत्य की प्राप्ति का मार्ग, सत्य की प्राप्ति का मार्ग। भारतीय कपड़ा व्यापारी, बैंकर, कांग्रेसी तथा महात्मा गांधी के निकट सहयोगी ये विशेषण किसका परिचय देते हैं? जमनालाल बजाज का। यानी वे क्या जमनालाल बजाज थे, भारतीय कपड़ा व्यापारी थे, बैंकर थे, कांग्रेसी थे तथा महात्मा गांधी के निकट सहयोगी थे जमनालाल बजाज। महात्मा गांधी आंदोलन व सत्याग्रह, महात्मा गांधी का आंदोलन और सत्याग्रह है से संबंधित तथ्य है। चंपारण सत्याग्रह 1917 ईस्वी में हुआ था। यह प्रथम वास्तविक किसान सत्याग्रह था। तीन कठिया जिसे तीन बट्टा बीस भाग पर अनिवार्य नील की खेती के लिए विरुद्ध सत्याग्रह, जिसे तीन कठिया पद्धति भी कहते हैं। अहमदाबाद मजदूर आंदोलन उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में महात्मा गांधी द्वारा भारत में प्रथम भूख हड़ताल किया गया था। खेड़ा सत्याग्रह उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में प्रथम पूर्ण किस, किसान सत्याग्रह था खेड़ा सत्याग्रह। इसके बाद खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी, सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन, सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन की अभिव्यक्ति खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस के तहत किया गया था। इसके बाद असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस ईस्वी में प्रथम जन आंदोलन की अभिव्यक्ति। सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी दांडी मार्च 1930 ईस्वी में नमक सत्याग्रह था यह। व्यक्तिगत सत्याग्रह 1940 ईस्वी में उपनाम दिल्ली चलो आंदोलन, इसका उपनाम था दिल्ली चलो आंदोलन व्यक्तिगत सत्याग्रह का। भारत छोड़ो आंदोलन व अगस्त क्रांति 1942 ईस्वी में गांधी जी का करो या मरो का नारा इसी में दिया था। महात्मा गांधी के प्रमुख आश्रम, आश्रम स्थान और स्थापना। फिनिक्स फार्म डरबन दक्षिणी अफ्रीका में 1904 ईस्वी में इसका स्थापना हुआ था। टॉल्स्टॉय फार्म जोहान्सबर्ग दक्षिणी अफ्रीका में 1910 ईस्वी में। साबरमती आश्रम साबरमती नदी के किनारे अहमदाबाद में 1915 ईस्वी में। सत्याग्रह आश्रम कोचरब अहमदाबाद में 1915 ईस्वी में स्थापना किया गया था। इसके बाद अनाशक्ति आश्रम, अनाशक्ति आश्रम कौसानी उत्तराखंड में उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। सेवाग्राम आश्रम वर्धा महाराष्ट्र में 1936 ईस्वी में। भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह किसने किया था? महात्मा गांधी ने किया था। महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में सर्वप्रथम सम्मिलित कब हुए थे? कलकत्ता अधिवेशन 1901 ईस्वी में प्रथम बार वे सम्मिलित हुए थे।
किसने कहा था? किसने कहा था कि विदेशी वस्त्रों की बर्बादी ही उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है? महात्मा गांधी ने कहा था। वर्ष 1915 में दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने वर्ष 1917 में चंपारण के किसानों के शोषण के विरुद्ध अपना पहला सफल सत्याग्रह आरंभ किया था, प्रारंभ किया था। दक्षिण अफ्रीका में रहते हुए महात्मा गांधी ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया? तो इंडियन ओपिनियन नामक पत्रिका का प्रकाशन किया था दक्षिण अफ्रीका में रहते हुए। Unto this last, unto this last नामक पुस्तक के लेखक कौन है? जॉन रस्किन है। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर किसने संबोधित किया था? सुभाष चंद्र बोस ने। गांधी के नाम से पहले महात्मा शब्द किस आंदोलन के बाद जोड़ा गया? चंपारण सत्याग्रह के बाद गांधी से पहले महात्मा जोड़ा गया। गांधी जी के मृत्यु पर किसने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। महात्मा महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह में बिहार के किसान राजकुमार शुक्ल भी शामिल थे। इन्होंने चंपारण के किसानों की समस्या समाधान के लिए गांधी जी को बिहार आमंत्रित किया था। महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किसने किया था? एनजी रंगा। एनजी रंगा ने विरोध किया था। अब है इसके बाद पुणे में, पुणे की यरवदा में स्थित आगा खां पैलेस को सुल्तान मोहम्मद शाह आगा खां द्वितीय ने अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में बनवाया था। अब रॉलेट एक्ट और जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित क्वेश्चन है। ब्रिटिश शासन द्वारा मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में लाए गए रॉलेट एक्ट का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो क्रांतिकारियों का दमन करना था। भारत में बढ़ रही क्रांतिकारी गतिविधियों के दमन के लिए सरकार ने वर्ष 1917 में न्यायाधीश सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में एक समिति गठित की। इसका उद्देश्य क्रांतिकारियों को कुचलने के लिए एक प्रभावी योजना का निर्माण करना था। इसके सुझावों पर मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में पारित विधेयक रॉलेट एक्ट के नाम से जाना गया। जब रॉलेट एक्ट पारित हुआ जब रॉलेट एक्ट पारित हुआ, उस समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। किस औपनिवेशिक कानून को बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील के नाम से जाना जाता है? तो रॉलेट एक्ट को जाना जाता है। रॉलेट एक्ट के विरोध में किसके द्वारा देशव्यापी सत्याग्रह चलाने का निर्णय लिया गया? महात्मा गांधी के द्वारा। रॉलेट एक्ट के विरोध में किसने रॉलेट एक्ट के विरोध में किसने लगान न देने के लिए आंदोलन चलाने का सुझाव दिया? Swami Shraddhanand. The Anarchical and Revolutionary Crime Act 1919 को सामान्य बोलचाल में क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता था? रॉलेट एक्ट कहा जाता था। जालियांवाला बाग नरसंहार के पहले कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी थी? रॉलेट एक्ट का पारित होना। पंजाब के अमृतसर में पंजाब के अमृतसर में जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को। रॉलेट सत्याग्रह के दौरान पंजाब के दो लोकप्रिय नेताओं कौन थे? पंजाब के दो लोकप्रिय नेता सैफुद्दीन किचलू तथा डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी और ब्रिटिश दमन का विरोध करने के लिए 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन अमृतसर के जलियांवाला बाग में एक सार्वजनिक सभा बुलाई गई थी, जहां जनरल डायर द्वारा निहत्थी भीड़ पर गोलियां चलवाकर लगभग 1000 लोगों की हत्या कर दी गई। इसी घटना को जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किस विख्यात व्यक्ति ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइट की उपाधि को वापस लौटा दिया? रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइट की उपाधि को वापस कर दिया था। जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से किसने इस्तीफा दे दिया? के शंकरन नायर ने। इसके बाद जालियांवाला बाग हत्याकांड जांच के लिए ब्रिटिश सरकार किस कमेटी का गठन किया था? हंटर कमेटी का गठन किया था। जालियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल डायर को किसने लंदन में मार डाला, गोली मारा? उधम सिंह ने गोली मारा था। कांग्रेस में कांग्रेस ने जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में एक समिति गठित की। समिति के अध्यक्ष अन्य सदस्यों में समिति के अन्य सदस्यों में मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सी आर दास, बदरुद्दीन तैयबजी और एम आर जयकर आदि शामिल थे।
अब है स्वतंत्रता संग्राम की प्रमुख घटनाएं। स्वतंत्रता संग्राम की प्रमुख घटनाएं, तो वो घटना है अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुआ था। उन्नीस सौ इसके बाद है 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन के फलस्वरूप आरंभ हुए स्वदेशी आंदोलन का भारत के विभिन्न क्षेत्रों में प्रसार हुआ। 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना हुआ था। 1909 ईस्वी में Indian council act, Indian council act की स्थापना किया गया था। 1912 ईस्वी में, 1912 ईस्वी में बंगाल विभाजन रद्द व राजधानी दिल्ली स्थानांतरित किया गया। फिर 1909 ईस्वी में, इससे पहले उन्नीस सौ उन्नीस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट किसके फलस्वरूप विधानमंडल निर्वाचित हुआ था, जिसके फलस्वरूप विधानमंडल निर्वाचित हुआ था। इसके बाद है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा स्वराज यानी पूर्ण स्वतंत्रता का आह्वान किया गया। 1935 ईस्वी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट द्वारा विधानमंडल के शक्तियों में विस्तार और निर्वाचन क्षेत्रों में वृद्धि किया गया। 1940 ईस्वी में मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान के निर्माण का आह्वान किया गया। इसके बाद 1942 ईस्वी में भारतीय स्वतंत्रता के लिए समझौते की शर्तों को रखा गया। 1946 ईस्वी में शर्तों को करने में कैबिनेट मिशन असफल रह गया। इसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वतंत्रता प्राप्ति व भारत का विभाजन, पाकिस्तान की स्वतंत्रता। इसके बाद है हंटर कमीशन की रिपोर्ट जालियांवाला बाग से को गांधी जी ने पन्ने दर पन्ने निर्लज सरकारी लीपा पोती की संज्ञा दी। तो इस तरह से NCERT SAR SANGRAH का आधुनिक भारत का यह क्वेश्चन था। फिर इसे आगे अगले वीडियो में देखेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।